Hi, this is Yukti and you are watching BingeCravings. और आज मैं आपको बताऊंगी methi malai matar paneer की recipe. आज मैं आपको दो तरह से methi malai matar paneer बनाना बताऊंगी। एक तो होगा जो ग्रेवी में होगा रेस्टोरेंट स्टाइल और दूसरा होगा थोड़ा ड्राई। जब भी मैं इस recipe को बनाती हूँ तो इसके दोनों ही वेरिएशंस बनाती हूँ, क्योंकि मेरे बेटे को ड्राई वाली methi malai matar paneer पसंद है, वहीं बाकी मेंबर्स को ग्रेवी वाला methi malai matar paneer पसंद आता है। दोनों ही वेरिएशंस को बनाने के लिए हमें सेम ग्रेवी चाहिए, बस बाद में थोड़े से चेंजेस करके एक को हम ग्रेवी में रखते हैं और वहीं दूसरे को ड्राई में कर देते हैं। तो आज के टू इन वन वीडियो के लिए तैयार हो जाइए, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आप तक मेरे सभी नोटिफिकेशंस पहुंचते रहें। तो आइए बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। मैं दोनों वेरिएशंस के अकॉर्डिंग इसका मसाला तैयार कर रही हूँ। अगर आप इनमें से एक recipe चुनना चाहते हैं तो मसाले की क्वांटिटी हाफ भी कर सकते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में तीन से चार टेबलस्पून देसी घी ऐड करें। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन साबुत लाल मिर्च, दो तेज पत्ते। दोनों चीज़ों को अच्छे से भूनें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई प्याज। प्याज की क्वांटिटी है एक कप, या फिर आप दो मीडियम साइज़ के प्याज काट सकते हैं। प्याज को अच्छे से सौते करें। प्याज का कुकिंग प्रोसेस फास्ट हो जाए इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड करें। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। और अब प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून किचन किंग मसाला, साथ ही एक टीस्पून गरम मसाला। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च ऐड करें। सारी चीज़ों को अच्छे से स्टर करें। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखें और इसे दो से तीन मिनट तक सौते करें। और अब मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ जिससे इसका कलर बहुत अच्छा हो जाए। और साथ ही मैं डाल रही हूँ एक से दो tablespoon ginger garlic paste. Low flame पर एक मिनट तक सारी चीज़ों को सौते करें। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप टमाटो प्यूरे। अच्छे से सौते करें और इसे स्टर करते रहें। और अब मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर। सारी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक स्टर करते रहें। तीन से चार मिनट के बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप फ्रेश मलाई। इसे तब तक सौते करें जब तक कि घी इससे अलग ना होने लगे। कि आप देख सकते हैं कि घी ऊपर आने लगा है। अब गैस की फ्लेम को लो पर कर दें और इसे चार से पाँच मिनट तक ढककर पकाएं। ढक के पकाने से प्याज और टमाटर का कच्चापन निकल जाएगा और जो मलाई डाली थी उसका घी भी ऊपर की तरफ आ जाएगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये ग्रेवी देखने में कितनी ज़्यादा रिच लग रही है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ पहले से उबाली हुई एक कप मटर।
मटर डालने के बाद में गैस की फ्लेम को लो पर कर दें और इसे दो मिनट तक सौते करें। सौते करने के बाद में हम पैन को फिर से ढक देंगे और लगभग पाँच मिनट तक इसे पकने देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो ग्रेवी हम बना रहे हैं वो अभी दोनों के लिए ही बना रहे हैं, यानी अभी मैंने इसमें कोई भी डिवीज़न नहीं किया है। पाँच मिनट के बाद में ये ग्रेवी कुछ इस तरह से दिखने लगेगी और ये अच्छे से पक चुकी है और इससे जो घी है वो भी अलग होने लगा है। अब इस पॉइंट पर मैं ग्रेवी को दो पोर्शंस में डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि मुझे methi malai matar paneer की दोनों वेरिएशंस बनाने हैं। अगर आप एक वेरिएशन ट्राई कर रहे हैं तो ग्रेवी की क्वांटिटी हाफ भी रख सकते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ग्रेवी को दो पोर्शंस में डिवाइड कर लिया है। एक पोर्शन को मैं पहले अलग रख रही हूँ और सबसे पहले तैयार करूँगी ग्रेवी वाला methi malai matar paneer. Recipe के बीच में एक जेंटल रिमाइंडर, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और अब मैं इस ग्रेवी में डालूँगी एक कप ताज़ी कटी हुई methi. जिस समय मैंने methi डाली थी उस समय का जो वीडियो पार्ट है मैं शूट नहीं कर पाई थी, बट मैंने इसमें एक बोल इस तरह से बारीक कटी हुई methi डाली थी। कई बार वीडियो शूट करते हुए इस तरह की गलतियाँ हो जाती हैं। अब क्योंकि मैं ग्रेवी में पहले से ही methi डाल चुकी थी तो मैं उसे दोबारा से शूट नहीं कर सकती थी। बहरहाल अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डालें, नमक कम ही डालें क्योंकि हम पहले से भी ग्रेवी में नमक डाल चुके हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप कटा हुआ पनीर। पनीर को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के रखा हुआ है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। गैस की फ्लेम को लो पर कर दें और कढ़ाई को वापस से ढक दें और सारी चीज़ों को पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे। जब तक ये ढककर पक रही हैं तब तक हम ड्राई वाली methi malai matar paneer तैयार करते हैं। इसके लिए एक पैन में मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून बटर और ये आया बटर पैन के अंदर। बटर जले नहीं इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल भी डाला है। इसको अच्छे से पिघलने दें। और अब इसमें हम ऐड करेंगे ग्रेवी जो हमने पहले से ही अलग करके रखी हुई थी। अच्छे से स्टर करें। और अब मैं इसमें डालूंगी 200 ग्राम बारीक कटी हुई methi. और इस बार methi डालते हुए वीडियो शूट करने में भी कोई गड़बड़ नहीं हुई है। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ एक बड़ा बोल यानी 200 ग्राम के करीब इसमें methi. इसको मैंने पहले से बारीक काट के रखा हुआ है। फिर से हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक डालते वक्त ध्यान रखें कि हम ग्रेवी में पहले भी नमक डाल चुके हैं। गैस की फ्लेम को लो पर ही रखें। अब मैं पैन को एक लिड से ढक दूंगी और इसे लो फ्लेम पर छः मिनट तक पकाऊंगी। छः मिनट के बाद में ये इस तरह से दिखाई देगी। आप देख सकते हैं कि methi के पत्ते गल चुके हैं। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक कप ग्रेट किया हुआ पनीर। फुल फैट पनीर का ही यूज़ करें, अदरवाइज़ जो सब्जी का टेक्सचर है वो अच्छा नहीं आएगा। अच्छे से मिक्स करें। सब्जी के कलर को एनहेंस करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ कश्मीरी रेड चिली पाउडर और साथ ही हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर।
और अब फाइनली हमें इस सब्जी को पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर पकाना है। और दूसरी तरफ अब जो ग्रेवी वाली वेरिएशन है, हम उसमें ऐड करेंगे चार टेबल स्पून कैश्यू पेस्ट, यानी काजू का पेस्ट। काजू को मैंने पानी में भिगो के मिक्सी में पीस लिया था। अच्छे से मिक्स करें। अब साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ दो टेबल स्पून क्रीम। क्रीम डालना टोटली ऑप्शनल है, बट ये क्योंकि हम एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल सब्जी बना रहे हैं तो क्रीम से इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही स्मूथ और बहुत ही रिच हो जाएगा। थोड़ा सा दूध डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लें। और फाइनली इस सब्जी को भी हम दो मिनट तक लो फ्लेम पर ढककर पकाएंगे और दो मिनट के बाद में इसे सर्व करेंगे। तो ये पैन हमने ढक दिया और दो मिनट के बाद देखते हैं तो ये सब्जी कितनी अमेजिंग दिख रही है। सो रेस्टोरेंट स्टाइल methi malai matar paneer बनके तैयार है। और जो दूसरी तरफ हमने ड्राई वाला methi malai matar paneer रखा था वो भी चेक करते हैं कि देखने में कैसा लग रहा है। तो ये देखिए, ये भी बनके एकदम तैयार है। दोनों वेरिएशंस हमारी तैयार हो चुकी हैं। अब बारी आती है इन्हें सर्व करने की। आप इसके साथ में रोटी, नान, मिस्सी या फिर तली हुई पूरी भी सर्व कर सकते हैं। आज की दोनों रेसिपीज़ को ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। और हाँ, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ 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 इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Till then take care.